नमस्कार, PCS up to date program में आपका स्वागत है। आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। आतंकी संगठन अलकायदा का नेता ऐमान अल जवाहिरी को अमेरिका ने अपने एक ड्रोन हमले में मार गिराया है। अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए ने काबुल में ड्रोन स्ट्राइक के जरिए इस मिशन को अंजाम दिया। एक संबोधन में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने जवाहिरी के मारे जाने की पुष्टि की। अफगानिस्तान में काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन के तहत किया गया यह ऑपरेशन पूरी तरह सफल रहा है। आपको बता दें कि साल 2001 में अमेरिका पर हुए हवाई हमलों में जवाहिरी का भी हाथ था। इन हमलों में करीब 3000 लोगों की जान गई थी। पिछले साल अगस्त में अफगानिस्तान से अमेरिकी सेना की वापसी हुई। इस वापसी के बाद से जवाहिरी के खिलाफ ये हमला पहला आतंकवाद विरोधी हमला माना जा रहा है। इस हमले के लिए सीआईए ने M Q nine Reaper A S drone का इस्तेमाल किया और इस ड्रोन को एक खतरनाक मिसाइल आर एन एक्स हेलफायर से लैस किया गया था। ये मिसाइल दुनिया के सबसे ज़्यादा एडवांस्ड हथियारों में से एक है। इस मिसाइल को निंजा मिसाइल भी कहा जा रहा है। अमेरिकी मिलिट्री का यह सबसे सॉफिस्टिकेटेड मिसाइल इतना सटीक हमला करती है कि सिर्फ टारगेट ही ढेर होता है। इस मिसाइल से आसपास किसी को नुकसान नहीं होता। इसके एक्सटेंडेड बुलेट्स ही इसे और खतरनाक बना देते हैं। ये हथियार पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के कार्यकाल में साल 2011 में डेवलप किया गया था। इस मिसाइल को लॉकहीड मार्टिन और नॉर्थरोप ग्रुम्मान ने तैयार किया था। संसद में भारतीय अंटार्कटिक विधेयक 2022 पारित हो गया है। इसका मकसद अंटार्कटिक में पर्यावरण और इस पर निर्भर इकोसिस्टम के कंजर्वेशन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर उपाय करना है। 22 जुलाई को लोकसभा में इस विधेयक को पास किया गया। इसके बाद पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा इसे पेश किए जाने के बाद राज्यसभा में भी यह पारित हो गया। विधेयक का जिक्र करते हुए डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि यह विधेयक अंटार्कटिक संधि के साथ साथ मैड्रिड प्रोटोकॉल पर भारत द्वारा हस्ताक्षर किए जाने के अकॉर्डिंग है। मैड्रिड प्रोटोकॉल अंटार्कटिक समुद्री जीवित संसाधनों के संरक्षण पर बेस्ड है। यह प्रोटोकॉल उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाया गया था और उन्नीस सौ अंठानवे में इसे लागू किया गया। इस विधेयक के कुछ महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं, जैसे अंटार्कटिक क्षेत्र को खनन या अवैध गतिविधियों से छुटकारा दिलाना, इसका असैन्यीकरण सुनिश्चित करना, इस क्षेत्र में कोई परमाणु परीक्षण या विस्फोट नहीं होने देना। इस विधेयक में स्थापित कानूनी व्यवस्था के जरिए भारत की अंटार्कटिक गतिविधियों को एक इफेक्टिव पॉलिसी और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क प्रदान किया गया है। इससे भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम के व्यवस्थित एवं ऐच्छिक संचालन में मदद मिलेगी। इस विधेयक से बढ़ते अंटार्कटिक पर्यटन के समुचित प्रबंधन में मदद मिल सकेगी। यह विधेयक अंटार्कटिक महासागर में मत्स्य संसाधनों के सस्टेनेबल डेवलपमेंट में भारत के इंटरेस्ट और एक्टिव पार्टिसिपेशन को भी सुविधाजनक बनाएगा।
इससे पोलर रीजन्स के प्रशासन में भी भारत की अंतर्राष्ट्रीय पैठ और विश्वसनीयता बढ़ेगी, जिससे वैज्ञानिक और रसद क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन एवं सहयोग का मार्ग प्रशस्त हो सकेगा। हाल ही में सीपीसीबी यानी सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड द्वारा जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक देश के 143 शहरों के AQI यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स को ऑब्जर्व किया गया। इन 143 में से छप्पन शहरों की AQI कैटेगरी बेहतर रही, जबकि बयासी शहरों की कैटेगरी संतोषजनक और पाँच शहरों की मध्यम रही। गौरतलब है कि गंगटोक में यह इंडेक्स चौदह पर रहा, जो सबसे साफ हवा को दर्शाता है। वहीं दिल्ली, एनसीआर, मुंबई और बेंगलुरु की वायु गुणवत्ता संतोषजनक श्रेणी में रही। दिल्ली में AQI इकहत्तर दर्ज किया गया, वहीं मुंबई में इसका मान पैंसठ और बेंगलुरु में सड़सठ रहा। आइए जानते हैं क्या है एयर क्वालिटी इंडेक्स या वायु गुणवत्ता सूचकांक। देश में वायु प्रदूषण के स्तर और वायु गुणवत्ता की स्थिति को मापने के लिए एयर क्वालिटी इंडेक्स बनाया गया है। यह हवा में मौजूद गैसों की मात्रा को बताता है। हवा की गुणवत्ता के आधार पर इस इंडेक्स में छह कैटेगरीज बनाई गई हैं, जिनमें अच्छी, संतोषजनक, थोड़ा प्रदूषित, खराब, बहुत खराब और गंभीर कैटेगरीज शामिल हैं। इसके अनुसार यदि हवा साफ है तो उसे इंडेक्स में शून्य से पचास के बीच दर्शाया जाता है। वहीं संतोषजनक होने की स्थिति में सूचकांक इक्यावन से सौ के बीच होता है। इसी तरह 101 से 150 का मतलब होता है कि वायु प्रदूषण का स्तर मध्यम श्रेणी का है, जबकि एक सौ इक्यावन से 200 के बीच का इंडेक्स वायु गुणवत्ता की खराब स्थिति को दर्शाती है। यदि सूचकांक 201 से 300 के बीच होता है तो वायु गुणवत्ता को बेहद खराब कैटेगरी में रखा जाता है। इस स्थिति में वायु प्रदूषण का स्तर स्वास्थ्य को गंभीर नुकसान पहुंचा सकता है। इसके बाद 301 से 500 की कैटेगरी आती है, जिसे गंभीर माना जाता है। ऐसी वायु स्वस्थ इंसान को भी नुकसान पहुंचा सकती है। एक नई रिसर्च में एस्ट्रोनॉमर्स ने अब तक का सबसे भारी न्यूट्रॉन स्टार खोजा है। बताया जा रहा है कि इस न्यूट्रॉन स्टार का वजन सूर्य के द्रव्यमान का लगभग दो दशमलव तीन पाँच गुना हो सकता है। इस तारे की खास बात यह है कि यह जेंट स्टार बहुत तेजी से घूम रहा है और अपने ही एक साथी तारे को निगल रहा है, जिसके कारण इसका वजन बढ़ता ही जा रहा है। वैज्ञानिकों के मुताबिक और ज़्यादा भारी होने पर यह ब्लैक होल में बदल जाएगा। गौरतलब है कि जब कोई तारा मरने के बाद सिकुड़ने लगता है तो उसका द्रव्यमान लगभग एक दशमलव तीन से दो दशमलव पाँच सोलर मास के बराबर होने पर वह एक न्यूट्रॉन स्टार बन जाता है। लेकिन अगर यह अधिक भारी हो जाता है तो यह एक ब्लैक होल बन सकता है। न्यूट्रॉन स्टार का आकार लगभग एक शहर के आकार के गोले जितना हो सकता है, जो करीब 20 किलोमीटर बड़ा होता है और इसमें पदार्थ बहुत डेंस होते हैं।
वैज्ञानिकों ने इस तारे को Black widow नाम दिया है। यह नाम Black widow नाम की एक मकड़ी के नाम पर रखा गया है, क्योंकि इस मकड़ी में अपने ही नर साथी को खाने की टेंडेंसी पाई जाती है। आपको बता दें कि यह न्यूट्रॉन स्टार पृथ्वी से करीब बीस हजार लाइट ईयर्स दूर हमारी ही गैलेक्सी मिल्की वे में सेक्सटेंस तारामंडल की दिशा में मौजूद है। इसका वैज्ञानिक नाम P S R J zero nine five two zero six zero seven है। इंडियन एयरफोर्स अक्टूबर में आयोजित होने वाली multilateral warfare exercise pitch black में पार्टिसिपेट करेगी। एक्सरसाइज पीच ब्लैक का आयोजन हर दो साल में होता है। यह युद्धाभ्यास सामान्यतः नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में स्थित डार्लिंग और टिंडल में होता है। डार्लिंग और Tindal Royal Australian Air Force के बेस हैं। ऑस्ट्रेलियन डिफेंस मिनिस्ट्री की सूचना के मुताबिक 2022 में होने वाले पीच ब्लैक एक्सरसाइज में इंडो पैसिफिक रीजन और अन्य विदेशी क्षेत्रों के 17 देश शामिल होंगे। इन 17 देशों के लगभग 100 एयरक्राफ्ट और 2500 मिलिट्री पर्सनल पार्टिसिपेट करेंगे। इस एक्सरसाइज में Australia, Canada, France, Germany, Indonesia, India, Japan, Malaysia, Netherlands, New Zealand, Philippines, South Korea, Singapore, Thailand, UAE, UK और अमेरिका भी हिस्सा लेंगे। इस वॉरफेयर एक्सरसाइज का लक्ष्य डिफेंसिव काउंटर एयर कॉम्बैट और ऑफेंसिव काउंटर एयर कॉम्बैट की प्रैक्टिस करना है। Exercise pitch black simulated environment में आयोजित करवाई जाती है। यहाँ आपको बता दें कि पहला पीच ब्लैक एक्सरसाइज 1981 में आयोजित किया गया था और इंडियन एयरफोर्स ने पहली बार 2018 में इस एक्सरसाइज में भाग लिया था। आइए अब नोट करते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित सवाल। पहला सवाल है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश पीच ब्लैक एक्सरसाइज 2022 में भाग नहीं ले रहा है? भारत, अमेरिका, रूस या फिर जापान। इसे इंग्लिश में नोट कर लीजिए। Which of the following countries is not participating in Pitch Black exercise 2022? India, America, Russia और जापान। दूसरा सवाल नोट कर लीजिए, हाल ही में चर्चा में रहा Black widow क्या है? ब्लैक होल, न्यूट्रॉन तारा, आकाश गंगा या फिर बौना ग्रह। इसे इंग्लिश में भी नोट कर लीजिए। What is the black widow which has been in discussion recently? Black hole, neutron star, galaxy और ड्वार्फ प्लैनेट। तो आज की बुलेटिन में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में कुछ और महत्वपूर्ण और ज़रूरी खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।